नमस्कार, जय साई राम। मैं Brij mohan suri, motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर हाजिर हूं एक नया विषय। आज हम चर्चा करेंगे एक नए विषय पर। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज शरद पूर्णिमा की रात एक सिक्का रख दें आप यहाँ पर और देखें कैसे लाभ मिलता है। कभी आपने सोचा भी नहीं होगा कि इस प्रकार का लाभ आपको मिलता है। ये सिक्का पाँच रुपये का होना चाहिए। पाँच रुपये का सिक्का ना तो दस का हो, ना एक का हो, ना दो का हो, ये आपने रखना है। इस सिक्के को बाद में आपने सुबह उठकर क्या करना है और फिर दान करना है, कैसे करना है, ये सारा इस वीडियो में बताया जाएगा। गौर से और बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत अच्छे ढंग से सुनिएगा, क्योंकि शरद पूर्णिमा की रात को कहते हैं लक्ष्मी माँ धरती पर विचरण करती है। कहते हैं लक्ष्मी माँ की शक्तियाँ धरती पर प्रवाहित होती हैं। तो अब एक क्लियर बात है कि जब लक्ष्मी माँ की शक्तियाँ धरती पर विचरती हैं तो हम भी उसे ले सकते हैं, परंतु इतने लोगों में किसे मिलेगी ये ज़रूरी है कि हम कर्म क्या कर रहे हैं। हमने अच्छा कर्म किया तो माँ की शक्तियाँ हमारी ओर बढ़ जाती हैं, हमने बुरा कर्म किया तो बुरी या वो शक्तियाँ जो हैं हमसे दूर हो जाते हैं। हमने कोई कर्म नहीं किया तो हो सकता है शक्ति मिल जाए, हो सकता है ना मिले। तो हम कर्म करेंगे, क्या करेंगे? पाँच रुपए का सिक्का आप अपने सिरहाने के नीचे रख कर सो जाएंगे और सुबह उठकर उस सिक्के को उठा लेंगे और ग्यारह माला, ग्यारह माला अपने परमात्मा, अपने गुरु के नाम का सिमरन करेंगे, यानी एक सौ आठ गुना ग्यारह। माला कौन सी होनी चाहिए, यहाँ ये सवाल नहीं है। माला से अर्थ है गिनती, आप गिन लें बस। तो आप ग्यारह माला करके अब उसको आप किसी नोट में लपेट लीजिए, पाँच के, दस के, पचास के, सौ के, जितना आपका समर्थ्य है, जितनी आपकी पॉकेट अलाउ करती है, आप उसको लपेट लीजिए और फिर उसको दान कीजिए। घर से निकलिए, जो सबसे पहला भिखारी आपको दिखाई दे उसको दे दीजिए। उसके पीछे भी जाना पड़े तो चले जाइए, वो लेने से इनकार करे तो दूसरा, दूसरा, तीसरा, ऐसे सबसे पहला जो ले ले उसको दे दीजिए। अब आप सोच रहे होंगे इससे क्या होगा। इससे बहुत बड़ी शक्ति आपको मिलेगी। आप समझ नहीं सकते कि आपने क्या कर लिया।
आपने एक ऐसा कर्म किया जिसकी अवधि करीब 10-12 घंटे की थी। रात को रखा, सुबह दान किया। पूरी रात जब माता की वाइब्रेशन, माता की शक्तियां प्रवाहित होती रहीं तो वह हमें भी मिलती रहीं, वह हमारी ओर आकर्षित होती रहीं। क्यों? क्योंकि हम कर्म करने वाले हैं। हमने दान के लिए अंश निकाल लिया, उसमें और मिलाया और दान किया। अब यहाँ पर यदि आप उस दान के साथ आटा, चीनी, चावल कुछ भी दान करना चाहें कर सकते हैं, आपको विशेष लाभ और अधिक मिलेगा। यानी कुछ भी दान करना चाहें, कोई यहाँ इनकार नहीं है। आज की रात भी कर सकते हैं, कल की रात भी कर सकते हैं, यानी तेईस को, चौबीस को, किसी भी दिन आप करेंगे तो आपको ये लाभ मिलेगा, बहुत अधिक लाभ मिलेगा, कम नहीं, बहुत अधिक। तो आप ये कीजिए और श्रद्धा के साथ कीजिए। जिनको मासिक धर्म हुआ है वह भी कर सकते हैं। सुबह पाठ वो नहीं करेंगे, दान ऐसे ही कर देंगे। बाकी जाप कर सकते हैं, जोत वगैरह मत जलाएं, चाहे मासिक धर्म है, सुबह जाप तो आप कर ही सकते हैं, तो आप दान कीजिए, बहुत अधिक लाभ मिलेगा। मुझे पक्का यकीन है, क्योंकि ये उपाय, ये टोटका मैं खुद करता रहा हूँ और मुझे भी बहुत लाभ हुआ। तो आप ये कीजिए, परमात्मा आपको सुख शांति, पैसा, धन दौलत, पुत्र सब कुछ देगा। अब मैं यहाँ इजाज़त चाहूँगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने से मेरा हौसला बढ़ेगा। और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें, ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें, उनको भी लाभ मिले, और जब उनको लाभ मिलेगा तो आपको उसका पुण्य प्राप्त होगा। तो यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यदि आपने जन्म पत्री दिखानी है तब भी आप व्हाट्सएप कीजिए। जन्म पत्री देखने की हमारी फ़ीस होती है। आप जानते होंगे कि जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी। कई बार हम ग्रहों के उपाय करते रहते हैं परंतु हमें लाभ प्राप्त नहीं होता है। हम लगातार ग्रहों के उपाय कर रहे हैं, बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स के पास होकर आ चुके हैं, लेकिन लाभ नहीं मिला है। कारण क्या है? कारण ये होता है कि जन्म कुंडली में योग होते हैं। जब योग एक्टिवेट ना हो, कमज़ोर हो, तो ग्रह काम नहीं करते हैं, और जब ग्रह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपाय कितने भी कीजिए आपको लाभ नहीं, नहीं मिलेगा। कब तक? जब तक कि उस योग को बलि नहीं किया जाता, एक्टिवेट नहीं किया जाता। तो यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिए, सवाल है तब भी व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप का जवाब चार या पाँच दिन में मिलता है। फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।